स्वागत करता हूं आप सभी साथियों को एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Gyan Danvir पे। साथियों, आप सबों को मैं बता दूं कि शिक्षा विभाग की ओर से एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि जो भी अभ्यर्थी अभी छठे चरण में वंचित बचे हुए हैं उनके लिए जिनका भी मेरिट कम है। साथियों चलिए देखते हैं क्या अपडेट है, क्या प्रमुख खबरें हैं, उसके ऊपर हम नज़र डालते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको हर एक छोटी बड़ी अपडेट टाइम पर मिलती रहे। साथियों चलिए देखते हैं क्या अपडेट आई है शिक्षा विभाग की ओर से। चलिए देखिए साथियों, जैसा कि आप देख रहे हैं, आपके सामने दिख रहा होगा कि शिक्षा विभाग की ओर से जैसा कि बताया गया था कि चौथे राउंड का काउंसलिंग कंडक्ट करवाया जाएगा जो भी अभ्यर्थी अभी तक वंचित छठे चरण में है उनके लिए। तो साथियों मैं आपको बता दूं कि चौथे राउंड का जो काउंसलिंग है उनका शेड्यूल इसी हफ्ते कभी भी जारी कर दिया जाएगा। अतः आप पूरी तरह से तैयार रहे, अपने डॉक्यूमेंट को प्रिपरेशन करके रखें ताकि जो ही शेड्यूल पब्लिश की जाती है तो आपको काउंसलिंग करवाने में सुविधा होगी। चलिए देखते हैं आज के प्रमुख प्रमुख जो खबर है उनको डिटेल से। जैसा कि आप देख रहे हैं कि राज्य के तैंतीस प्रखंड के तीन सौ सड़सठ नियोजन इकाइयों में लगभग तीन हज़ार दो सौ बासठ प्रारंभिक शिक्षक बहाली के लिए काउंसलिंग शेड्यूल इसी हफ्ते जारी कर दी जाएगी। प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने शेड्यूल जारी करने की तैयारी लगभग पूरी कर ली है। शिक्षा विभाग का लक्ष्य है कि 25 फरवरी को निर्धारित तिथि के अनुसार नब्बे हज़ार सात सौ बासठ प्रारंभिक शिक्षकों के पद के विरुद्ध चयनित सभी शिक्षक अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र जांच के बाद नियुक्ति पत्र प्रदान किया जाएगा, जिसमें बयालीस हज़ार नौ सौ दो शिक्षक अभ्यर्थी चयनित हो चुके हैं। पहले दो चरणों में अड़तीस हज़ार चौदह शिक्षक अभ्यर्थी चयनित हुए थे। तीसरे फेज में सत्रह से अट्ठाईस जनवरी तक जो काउंसलिंग हुई थी, जिसमें लगभग तेरह सौ नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग हुई थी और उसमें बारह हज़ार नौ सौ चार सौ पंचानवे में चार हज़ार आठ सौ अट्ठासी शिक्षक अभ्यर्थी मिले। और आगे प्रमुख सचिव की तरफ से बयान आया है कि जिनका भी सीटेट और टेट का प्रमाण पत्र अभी तक वेरिफिकेशन नहीं हुआ है उनका संबंधित वेबसाइट से जांच करके विभाग को उपलब्ध करवाया जाए ताकि जो भी आगे की प्रक्रिया है विभाग जल्द से जल्द कर सके नियुक्ति पत्र के लिए। साथियों चलिए अब आगे बात करते हैं जिनका भी कम मेरिट है उनके लिए, जिनका पचास पचपन बनता है, बावन बनता है, उनका बहुत ही कम है, इनका चौथे राउंड के काउंसलिंग में बहाली होगा या नहीं होगा। साथियों आप ट्राई कीजिए, अपने अनुसार नियोजन इकाई में जाइए, लेकिन हम आपके लिए सजेस्ट करेंगे कि आपकी अगर काउंसलिंग हो जाती है भगवान के दया से तो बहुत ही अच्छा, अगर नहीं होती है तो शिक्षा मंत्री का एक बयान आया था, आपको पता होना चाहिए कल, कि जब तक मेरे पास पूरी रिक्ति नहीं भरेगी तब तक काउंसलिंग प्रक्रिया, नियुक्ति प्रक्रिया चलती रहेगी। तो इस पे अटल रहकर हम आगे भी काउंसलिंग करवाने का कोशिश करेंगे, आप अगर समर्थन करें तो।
साथियों, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपकी बात और हमारी बात आगे तक पहुंच सके। चलिए आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद। अगर आप वीडियो में अभी तक बने हैं तो thanks for watching, please subscribe my channel for the latest update.